नमस्कार, मैं Dr Madhu Sharma, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय कन्या महाविद्यालय बारां। बीए द्वितीय वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र के अंतर्गत हम अध्ययन कर रहे हैं वैदिक साहित्य का। वैदिक साहित्य के अंतर्गत ईशावास्य उपनिषद का हमें अध्ययन करना है। प्रथम आठ मंत्रों का हम अध्ययन पूर्व के वीडियो में कर चुके हैं। नवा मंत्र है अंधम तमः प्रविशन्ति ये अविद्याम उपासते ततो भूय इव ते तमो य उ विद्यायाम रताः। शब्दार्थ है अंधम अंधकार या अज्ञान, तमः अंधकार, भ्रम या पाप, प्रविशन्ति प्रवेश करते हैं, अविद्याम अविद्या अर्थात सृष्टि विद्या, भौतिक विद्या, उपासते उपासना करते हैं, ततः उससे भी, भूय अधिक उससे भी अधिक, ते वे, उ निसंदेह, उ का अर्थ है निसंदेह, ये जो, विद्यायाम विद्या, आध्यात्म विद्या, रता तल्लीन रहते हैं। अन्वय है ये अविद्याम उपासते अंधम तमः प्रविशन्ति उ ये विद्यायाम रता ते इव तपतः भूयः तमः। अर्थात जो अविद्या की उपासना करते हैं, भौतिक विद्या की उपासना करते हैं, वे घोर अंधकार में प्रवेश करते हैं। और निसंदेह जो विद्या में मग्न रहते हैं वे मानो उससे भी अधिक अंधकार में प्रवेश करते हैं। क्या तात्पर्य है कि परम कल्याण की प्राप्ति के लिए विद्या और अविद्या दोनों ही परम आवश्यक है, दोनों का ही ज्ञान समान रूप से आवश्यक है। यदि एक में रत रहकर दूसरे की उपेक्षा करेंगे तो अवनति अवश्य अवश्य ही होगी। इस मंत्र में यही प्रतिपादित किया गया है कि विद्या और अविद्या दोनों समान मार्ग हैं। संसार में दो प्रकार के मार्ग हैं, ज्ञान मार्ग और कर्म मार्ग। ईशावास्यम इदम इस मंत्र द्वारा संपूर्ण ऐषणाओं के त्याग पूर्वक ज्ञान निष्ठा का वर्णन किया है। कुर्वन्नेव यह कर्माणि मंत्र में कर्मनिष्ठा कही गई है। यह उनके लिए है जो अज्ञानी और जीवित रहने की इच्छा वाले हैं, जिनके लिए ज्ञान निष्ठा संभव नहीं है। जो कर्मनिष्ठा कर्मनिष्ठ कर्मठ लोग हैं, कर्म करते हुए जीवित रहना चाहते हैं, उनके लिए कहा गया है कि वे विद्या अविद्या दोनों की ही समान रूप से उपासना करें। अर्थात भौतिक विद्या और अध्यात्म विद्या दोनों की ही समान रूप से उसका अध्ययन, उसको अपनाना दोनों ही आवश्यक है। अविद्या सृष्टि विद्या है, भौतिक विद्या है और अध्यात्म विद्या से मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पर दोनों ही विद्या का वर्णन किया गया है। अग्रिम मंत्र है अन्यदेवाहु अविद्यया अन्यदेवाहु अविद्यया इति शुशुम धीराणाम ये न तद विचक्षिरे। अर्थात विद्या अन्यत एव आहु, विद्या विद्या से, ज्ञान की यथार्थ उपासना से, अविद्या अन्यत आहु इति धीराणाम शुशु ये न तत विचक्षिरे। धीराणाम विद्वान, विद्वानों के वचनों को न हमारे लिए विचचक्षिरे कहा गया है। क्या तात्पर्य है इसका कि आचार्य विद्या से और कार्य बताते हैं और अविद्या से दूसरा ही कार्य बताते हैं। अर्थात विद्या का फल अन्य है और अविद्या से जो फल प्राप्त होता है वो अन्य है। यह उन विद्वानों से सुनते हैं जो इस विषय में हमें बताते आए हैं। विद्या से क्या प्राप्त होता है, अविद्या से क्या प्राप्त होता है, इसका वर्णन यहाँ किया गया है। इस मंत्र में कर्म और उपासना के समुच्चय का फल बताया गया है। विद्या का फल अविद्या के फल से भिन्न होता है। एक ही अविद्या या विद्या के सेवन से एक का ही फल मिलता है और वह एक का फल मानव के कल्याण के लिए शुभ नहीं है। पूर्व के मंत्र में भी दोनों ही की उपासना करने के लिए कहा गया था, विद्या और अविद्या दोनों की। और यहाँ पर उन दोनों के फल के विषय में बताया गया है कि दोनों का फल भिन्न भिन्न है और एक ही विद्या या अविद्या के सेवन से एक का ही फल मिलता है और वह एक का एक ही फल मानव कल्याण के लिए उचित नहीं है, इसलिए दोनों की ही उपासना यहाँ पर बताई गई है। विद्या से देवलोक की प्राप्ति होती है। विद्या से विद्या पर आरूढ़ होकर व्यक्ति वेद तत्व, देव तत्व को प्राप्त करता है और कर्म से पितृलोक मिलता है, ऐसा श्रुतियों में कहा गया है।
कर्म तथा ज्ञान का व्याख्यान यहाँ पर किया गया है कि सकाम भाव से किए गए कर्मों का पुनर्जन्म स्वरूप फल उन कर्ताओं को मिलता है, उससे यथार्थ कर्म सेवन का फल सर्वदा विपरीत होता है। इस मंत्र का जो भाव है वो यह है कि ज्ञान और कर्म के समुच्चय से, विचार और आचार की एकता से तथा शास्त्र और शस्त्र के योग से जीवन में पूर्ण साफल्य मिलता है। अग्रिम मंत्र है विद्याम विद्याम च अविद्याम च यह तद वेदो भयम सह अविद्या मृत्युम तीर्त्वा विद्याम अमृतम अश्नुते। शब्दार्थ है विद्याम ज्ञान को, आत्मविद्या को। वेद जानता है, सह साथ में, अविद्या अविद्या, अग्निहोत्र आदि जो कर्म अविद्या कहा गया है, मृत्युम मृत्यु को, अमृतम अमरता को, अश्नुते प्राप्त करता है। अन्वय है यह विद्याम च अविद्याम तत् उभयम सह वेद अविद्या मृत्युम तीर्त्वा विद्या अमृतम अश्नुते। अर्थात जो विद्या और अविद्या इस जोड़े को एक साथ जानता है, वह अविद्या से मृत्यु को पार कर विद्या से अमरता को प्राप्त करता है। लोभ वृत्ति को त्याग कर कर्म करो, विचार को आचरण में उतार कर निष्काम भाव से कर्म करो। पहले और दूसरे मंत्र में विद्यमान इस पद्धति का अनुसरण कर जो मनुष्य कर्म करता है, यथार्थ ज्ञान को धारण करता है, वह कर्मों में लिप्त नहीं होता, उसमें किसी भी प्रकार का मोह नहीं होता। फलस्वरूप वह मृत्यु के भय से मुक्त हो जाता है। मृत्यु का भय छूटने पर, यथार्थ ज्ञान होने पर पुरुष परमात्मा को प्राप्त कर लेता है या अपने आत्मस्वरूप में स्थित हो जाता है। अतः कर्म और ज्ञान का एक साथ सेवन ही मनुष्यों के कल्याण के लिए है। इन तीनों मंत्रों में यही भाव अभिव्यक्त किया गया है। विद्या के हम चार अर्थ यहाँ देख रहे हैं। अविद्या, इसके भी अलग-अलग अर्थ हम यहाँ पर देख रहे हैं। विद्या, अविद्या, मृत्यु और अमरता, इन शब्दों का यहाँ पर वर्णन किया गया है। विद्या और अविद्या दोनों का जो शासन करता है वह कोई अन्य ही परम पुरुष है। प्रत्येक जीव की कामना सहज है, वह अनंत काल तक जीना चाहता है। जीव का यही स्वभाव उसके अमृत की घोषणा करता है।
अतः यहाँ दोनों जो युग में बताए गए हैं कि विद्या और अविद्या दोनों ही, दोनों का सामंजस्य जीवन में ज़रूरी है। विद्या और अविद्या दोनों में से केवल एक के पीछे पड़ने से लक्ष्य सिद्धि में बाधा पड़ती है और जीवन अधूरा रह जाता है। अतः नवे मंत्र में केवल एक की आराधना करने और दूसरे की उपेक्षा करने का निषेध किया गया है। दसवें मंत्र में दोनों के अलग अलग फल बतलाए गए हैं और जो ये ग्यारहवां मंत्र है, इसमें दोनों के एक साथ जानने से अमृतत्व की प्राप्ति का स्पष्ट निर्देश किया गया है। इस प्रकार ईशावास्य उपनिषद में विद्या और अविद्या दोनों का इस प्रकार से यहाँ वर्णन किया गया है। दोनों की समान उपासना का वर्णन किया गया है, दोनों को समान महत्व देने का वर्णन किया गया है।